नमस्कार दोस्तों, मैं ललित सोनी DRISHTI IAS की NEWS ON MAP श्रृंखला में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ लोकेशंस की जो पिछले हफ्ता में न्यूज में रही है, जो कि आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग अभ्यास प्रश्न देखेंगे जो कि आपको पिछले हफ्ते दिया गया होगा। हाल ही में खटिया गांव और पड़ता बेट दो जगह खबरों में देखी गई है, ये किससे संबंध है या ये किससे संबंध रखती है? आपके ऑप्शन है पुरातात्विक उत्खनन, किसी संक्रामक रोग का व्यापक रूप से फैलना, कृषि अनुसंधान संस्थान के लिए प्रस्तावित स्थल, आदिवासी त्योहार। यहाँ पे आप देखेंगे जब हम खटिया गांव और पड़ता बेट की बात करें तो अभी ये दोनों चीजें न्यूज में रही है, क्योंकि पड़ता बेट पे आपको लग, एक कब्र मिली है या फिर यूं कहें कि एक बरियल ग्राउंड मिला है जहां पे एक व्यक्ति को दफनाया गया है और ये जो है कब्र लगभग 5200 साल पुरानी है और ये हड़प्पा संस्कृति के साथ जो है संबंध रखती है। ठीक है, जब हम खटिया गांव की बात करें तो यहाँ पे कुछ वक्त पहले, कुछ साल पहले यहाँ पे लगभग 500 कब्रें मिली थी जहां पे काफी सारे लोगों को एक साथ रखा गया था। सवाल ये उठता है कि जब ये दोनों जगह हैं एक दूसरे से लगभग 150 किलोमीटर की दूरी पे ही है, तो फिर यहाँ पे इतना डिफरेंस क्यों आ रहा है? ठीक है, तो इसी वजह से ये जो है चर्चा में रहा था, इसलिए ये जो आपका कह सकते हैं कि उत्तर होगा पुरातात्विक उत्खनन की वजह से यहाँ पे ये कब्रें मिली है, इसलिए ये चर्चा में है। ठीक है, अब इनकी लोकेशंस देख लेते हैं एक बार। आप देखेंगे कि गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे एक छोटा सा गांव है खटिया, जिसे जूना खटिया नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, जो खटिया गांव उसके पास में है लगभग 150 किलोमीटर की दूरी पे पड़ता बेट। यहाँ पे अभी रिसेंटली एक कब्र मिली है और यहाँ पे काफी वक्त पहले, 2-3 साल पहले यहाँ पे 500 कब्रें मिली थी। ठीक है, इसलिए ये दोनों फेमस हो जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा गुजरात में और भी कुछ प्रोमिनेंट साइट है। यहाँ पे आप देखिए, जैसे कि आपको पता होगा कि ये धोलावीरा है, धोलावीरा भी काफी फेमस है, आपको पता होगा यहाँ पे एक स्टेडियम मिला था। उसके पास यहाँ पे अगर आप पश्चिम में जाएंगे तो यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है ये आपका है खटिया गांव, और खटिया गांव से लगभग 150 किलोमीटर की दूरी पे यहाँ पे पड़ता है पड़ता बेट, जहां पे कब्रें मिली है, तो उसके लिए ये फेमस हो जाता है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा लोथल, लोथल आपको पता है कि इस वक्त का एक बंदरगाह हुआ करता था जो काफी इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पे और भी ऐसी छोटी मोटी साइट्स हैं, जैसे कि आपको पता होगा कि अमरी, चन्हूदारो, कोट दीजी, ये सब हड़प्पन सिविलाइजेशन की साइट्स हैं। इसके अलावा मोहनजोदाड़ो इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए, हड़प्पा इंपॉर्टेंट हो जाता है और बनावली आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। बनावली इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको पता होगा कि जब हम हड़प्पन सिविलाइजेशन की या हड़प्पा संस्कृति की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पे जो शहरों का विकास काफी अच्छे तरीके से हुआ था, ड्रेनेज सिस्टम वगैरह सब कुछ था, यहाँ पे पानी की निकासी के लिए अच्छे खासे सिस्टम बनाए गए थे, जबकि वो सिस्टम आपको बनावली में नहीं मिलते हैं। ठीक है, तो इसलिए बनावली थोड़ा सा एक अपवाद हो जाता है यहाँ पे। उसके अलावा राखीगढ़ी भी एक फेमस साइट है जो भी कुछ वक्त पहले न्यूज में थी। ठीक है, तो आप ये सारी साइट्स देख लीजिएगा, क्यों फेमस है ये देख लीजिएगा, कहाँ पे कौन सी चीज मिली थी ये देख लीजिएगा, ये आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। और UPSC कई बार ऐसा हुआ है कि साइट्स के बारे में सवाल पूछ लेती है। ठीक है, अब आते हैं।
अगले सवाल पे, उससे पहले यहाँ पे आपका उत्तर होगा ए। ठीक है, तो अगला सवाल है, उगादी हिंदू नववर्ष की शुरुआत का प्रतीक है और यह केवल आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में मनाया जाता है। दूसरा है, साजिबू चैरोबा या फिर मेती चैरोबा के नाम से भी जाना जाता है, पूर्वोत्तर भारत राज्य, भारतीय राज्य मणिपुर में मनाया जाने वाला एक त्योहार है। यहाँ पे दो त्योहारों के बारे में बात हो रही है, एक तो है उगादी। उगादी जो है आपका एक हिंदू नववर्ष है जो कि दक्षिण भारत के तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका में मनाया जाता है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया कि ये बोल रहे हैं कि केवल आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में मनाया जाता है, तो ये गलत है क्योंकि ये कर्नाटक में भी मनाया जाता है। ठीक है, इसके अलावा साजिबू चैरोबा या फिर इस यूं कहें कि मेती चैरोबा जो है वो मणिपुर में मनाया जाता है। अगर आपको थोड़ा सा भी आइडिया है कि अगर ये मेती कम्युनिटी जो है, मेती जो एक सेक्शन है वो यहाँ पे मणिपुर में पाया जाता है, बहुत प्रोमिनेंट है, यहाँ पे पॉलिटिकली भी काफी इन्फ्लुएंट है और मणिपुर अभी चर्चा में रहा है। कुछ वक्त पहले यहाँ पे वायलेंसेस वगैरह हुए थे, इसकी वजह से मेती कम्युनिटी चर्चा में रही थी और ये जो त्योहार है वो मेती चेरोबा मणिपुर का एक त्योहार है जो इस कम्युनिटी के द्वारा मनाया जाता है। ठीक है, तो आपका दूसरा जो स्टेटमेंट है वो सही हो जाता है, आपका उत्तर हो जाएगा केवल दो। ठीक है, अब आकर के एक बार इनकी जो जगहों के बारे में देख लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया, उगादी जो है आपका कर्नाटका, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश तीनों जगह मनाया जाता है। इसके अलावा और जब जैसे बात करें कि और भी ऐसे नववर्ष हैं जो इसी टाइम पे मनाए जाते हैं, जैसे चेटीचंड हो गया, इसके अलावा उगादी तो है ही, उसके अलावा हमने एक आध नाम और भी देख लिया था। यह नववर्ष का समय है जब भारत में कई राज्यों में नया साल शुरू होता है। फसल के आ, मौसम की शुरुआत को चिन्हित करते हुए यह एक आशा, समृद्धि और बेहतर कल की you know वादे की शुरुआत करता है। इसी तरह उगादी, जिसे तेलुगु नववर्ष के रूप में भी जाना जाता है, ये आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका राज्यों में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। ये एक हिंदू पारंपरिक हिंदू चंद्र कैलेंडर के आधार पर पहले महीने का पहला दिन है। ठीक है, जैसा कि आपको पता होगा चैत्र महीना, भारत के चंद्र कैलेंडर की बात करें अगर तो चैत्र महीना हमारा पहला महीना होता है और उसका पहला दिन जो होता है उसके आ, उस पर ये त्योहार मनाए जाते हैं। ठीक है, फिर ये हमने देख लिया, इसका केवल दो आपका उत्तर होगा। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अर्धाक जॉनसन रेखा अक्साई चीन को तत्कालीन जम्मू और कश्मीर, अब लद्दाख यानी चाइना चाइन के नियंत्रण में दिखाती है। ठीक है, यहाँ पे आप बोल रहे हैं कि अर्धाक जॉनसन रेखा जो है वो अक्साई चीन को, जो कि अभी लद्दाख में है, वो चाइना के नियंत्रण में दिखाती है। तो हम देख लेंगे ऐसा है कि नहीं है। फिर मैकार्टनी मैकडोनल्ड लाइन जो है वो अक्साई चीन को भारत के नियंत्रण में दिखाती है, ये भी देख लेंगे। फिर ब्रिटिश भारत के राजनयिक और आर्थिक अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए 1903 में फ्रांसिस फ्रांसिस यंग हस्बैंड के नेतृत्व में एक सैन्य अभियान लहासा भेजा गया था। ठीक है, इसके बारे में देखेंगे, आपको देखना कि कितने जो स्टेटमेंट है, कितने कथन जो है वो सही है। ठीक है, पहला बात करते हैं, उससे पहले आपको एक मैप दिखाता हूं मैं। यहाँ पे आप देखेंगे ये आपकी है अर्धाक जॉनसन लाइन।
अब ये जो लाइन है वो ये कह रही है, ये कुनलुन माउंटेन है, कुनलुन पहाड़ियां हैं यहाँ पे, और उन पहाड़ियों तक के लिए ये लाइन बनाई गई थी और ये कहा गया था कि ये सारा हिस्सा जो है वो कश्मीर का होगा, ठीक है। उस वक्त कश्मीर में डोगरा रूलर्स का शासन था, तो ये सारा हिस्सा कश्मीर को दिया गया था जो कि भारत के नियंत्रण में। तो आप ये कह सकते हैं कि जो पहला स्टेटमेंट है यहाँ पे जिसमें इन्होंने कहा है कि ये चीन के नियंत्रण में दिखाता है, वो कि गलत है, ठीक है, क्योंकि ये चीन के नियंत्रण में नहीं, भारत के कश्मीर के नियंत्रण में दिखाता है, ठीक है। मैकार्टनी मैकडोनल्ड्स रेखा जो है अक्साई चीन को भारत के नियंत्रण में दिखाती है। अब आके देख लेते हैं इस रेखा के बारे में भी। ये रही आपकी मैकार्टनी मैकडोनल्ड्स लाइन। अब ये कहती है कि भारत की सीमा यहां तक है, इसका मतलब ये वाली जो क्षेत्र है ये चीन के क्षेत्र में दिखाया गया है, तो वो स्टेटमेंट भी गलत हो जाता है क्योंकि वो कह रहा है कि भारत के नियंत्रण में दिखाते हैं, इसलिए ये भी आपका गलत हो जाएगा। तो आप ये दोनों रेखाएं अच्छे से याद रखेंगे कि अर्गाथ जॉनसन रेखा जो है वो दिखाती है कि अक्साई चीन का हिस्सा भारत के अंदर है, ठीक है, और मैकार्टनी मैकडोनल्ड लाइन जो है वो कहती है कि ये अक्साई चीन वाला हिस्सा चीन के आ, उसके अंदर है, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं तीसरी चीज जो यहाँ पे बोली गई थी कि ब्रिटिश भारत के जो राजनयिक और आर्थिक अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए 1903 में एक सैन्य अभियान भेजा गया था फ्रांसिस यंग यंग हस्बैंड के नेतृत्व में। यहाँ पे आप देखेंगे, अच्छा तो मैं आपको बता देता हूं कि क्या हुआ था कि जब हम बात करते हैं भारत की और फिर तिब्बत की, फिर चीन की और ऊपर रशिया की, तो 1903-4 के आसपास आपको पता होगा कि जो चीन और रशिया के संबंध काफी अच्छे होने लगे थे और रशिया एक्सपेंड कर रहा था। उस वक्त सारे ये जो है साम्राज्यवादी नीतियां अपनाते थे तो एक्सपेंड कर रहा था। तो ब्रिटिश सरकार को ये डर था कि कहीं रशिया जो है चीन के समर्थन के साथ नीचे आकर तिब्बत पे कब्जा ना कर ले। तिब्बत पे अगर वो कब्जा कर लेंगे तो वो भारत के भारत तक भी पहुंच सकते हैं। और उस वक्त आप जानेंगे कि बंगाल, बिहार और अवध वाला जो एरिया था ये ब्रिटिशर्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट एरिया था, ये इनका स्ट्रांग होल्ड था। तो वो नहीं चाहते थे कि वो यहां तक आए, तो इसलिए उन्होंने फ्रांसिस यंग हस्बैंड के नेतृत्व में 1903-4 के अंदर एक सैन्य अभियान भेजा था जो लहासा भेजा था, और उनका उद्देश्य था कि आप तिब्बत को अपने कब्जे में करेंगे, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपका सही हो जाता है, ठीक है। तो स्टेटमेंट तीन सही है, ये दोनों आपके गलत है, तो केवल एक आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं फिर। चीतल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चीतल जिसे चित्तीदार हिरण या एक्सिस हिरण के नाम से भी जाना जाता है, चित्तीदार या फिर यूं कहें स्पॉटेड, ठीक है, इस पे धब्बे से होते हैं, इसलिए इसको स्पॉटेड या चित्तीदार हिरण नाम से जाना जाता है, एक्सिस हिरण के नाम से भी जाना जाता है। भारत और श्रीलंका के घास के मैदानों और जंगलों का मूल निवासी है। इसे आईयूसीएन की लाल सूची में असुरक्षित के दायरे में रखा गया है, ठीक है, वल्नरेबल के दायरे में रखा गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं चीतल। चीतल अभी न्यूज में इसलिए है, चर्चा में इसलिए है क्योंकि अंडमान और निकोबार में, अंडमान और निकोबार जो अपने द्वीप समूह है वहां पे इनकी आबादी जो है काफी बढ़ गई थी।
वो आबादी बढ़ी इसलिए थी कि कुछ वक्त पहले जब यहाँ पे ब्रिटिश का शासन हुआ करता था, ब्रिटेन का शासन था, तो ये अंग्रेज जो है चीतल को अंडमान एंड निकोबार लेके गए थे अपने शिकार के लिए, ठीक है। अब लेकिन वहां पे जो है इनके लिए कोई प्रेडेटर नहीं है, इन, इनका चीतल का शिकार करने के लिए कोई ऐसा जानवर नहीं है, चाहे शेर हो, चीता हो या भेड़िए हो, इस तरीके के जानवर वहां नहीं मौजूद है, जिसकी वजह से इनकी आबादी धीरे धीरे बढ़ने लगी। अंग्रेज चले गए यहाँ से, लेकिन चीतल अभी भी वहां है, जिसकी वजह से इनकी आबादी बढ़ने लगी। और उस एरिया में वहां के जो आपके घास के मैदान है उनके ऊपर एक बर्डन बन गए ये लोग, और घास के मैदान खत्म होने लगे, जिसकी वजह से एक तो इनकी आबादी को भी थ्रेट है, दूसरा वहां की जो लोकल आबादी है, जैसे मान लीजिए घास के मैदानों में बहुत सारे और सारे जानवर होते हैं जो वहां मौजूद होते हैं, जैसे छिपकलियां हैं और छोटे मोटे और जानवर होते हैं। सिंस उनको खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा है क्योंकि इनकी आबादी इतनी है कि इन्होंने सारे घास के मैदान चट कर दिए हैं, तो जिसकी वजह से वहां के इकोसिस्टम पे भी फर्क पड़ रहा है, इसलिए ये न्यूज में था, इसलिए हमने ले लिया। तो ये जो चीतल है ये पूरे भारत में पाया जाता है, इसके साथ साथ श्रीलंका में भी पाया जाता है और ये घास के मैदानों में पाया जाता है। आपका पहला जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। आईयूसीएन की लाल सूची में असुरक्षित है। अब असुरक्षित तो इसलिए नहीं है क्योंकि ये पूरे भारत में पाए जाते हैं, ठीक है, और कुछ कुछ जगहों पर इनकी आबादी इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि इसलिए असुरक्षित नहीं है, तो आपका ये भी ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तो उत्तर जो होगा केवल एक होगा। अब आकर के बाकी चीजें भी देख लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे ये इसके ऊपर ये छोटे छोटे धब्बों की वजह से स्पॉटेड चीतल कहा जाता है या चित्तीदार हिरन कहा जाता है। चीतल जिसे चित्तीदार हिरण या एक्सिस हिरण के रूप से भी जाना जाता है, भारत और श्रीलंका के घास के मैदानों और जंगलों का मूल निवासी है। इसके अलावा यह खुले घास के मैदान, सवाना और हल्के जंगली इलाके पसंद करते हैं। आईयूसीएन लाल सूची में सबसे कम चिंता का विषय इन्हें माना जाता है। और अगर हम लोग वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की बात करें तो अनुसूची दो में इनको रखा गया है, ठीक है। तो मैंने जैसा कि बताया और कि ये भारत में मोस्टली हर जगह पाए जाते हैं, इसके अलावा श्रीलंका में भी इनकी मौजूदगी है, ठीक है। तो हमने इस बारे में बात कर ली है, हमने देखा कि ये दोनों आपके घास के मैदानों में पाए जाते हैं। इसके अलावा आईयूसीएन सूची में ये बिल्कुल ही चिंताजनक नहीं है, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत होता है। आपका आंसर होगा केवल एक, ठीक है। अब आ जाते हैं अगले सवाल पे। पांडुला गुट्टा एक प्राचीन भूवैज्ञानिक स्थल जिसे आधिकारिक तौर पर राज्य के एकमात्र भू विरासत स्थल के रूप में नामित किया गया, ये कहाँ स्थित है? अब ये जो पांडुला गुट्टा है इसे एक आप यूं कहें कि एक स्टेटस मिला है जो कि भूवैज्ञानिक स्थल के तौर पे जाना जाएगा, जिसे भी आप यूं कह सकते हैं जियो हेरिटेज साइट, भू विरासत स्थल, ठीक है, जो कि अभी चर्चा में था क्योंकि अभी हाल ही में इसको ये स्टेटस मिला है और ये तेलंगाना में है। इसकी लोकेशन आप देख लीजिए, पांडुला गुट्टा ये कहीं आस यहाँ पे तेलंगाना में है और ये एक क्षेत्र है जिसे आप यूं कहें कि जियो हेरिटेज साइट के तौर पे मान्यता प्राप्त हुई है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे कि कुछ रॉक्स पेंटिंग्स भी यहाँ पाई गई है जिसके लिए ये फेमस है। और इसका जो नाम है पांडवुला गुट्टा वो इसलिए दिया गया था कि ये माना जाता है कि पांडव जो है अपने काल में यहाँ पे आकर के कुछ वक्त रुके थे जब उन्हें वनवास दिया गया था, ठीक है, तो इसीलिए ये फेमस भी है।
आपका उत्तर है तेलंगाना। अगला सवाल है, शिप्रा नदी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह मध्य प्रदेश में चंबल नदी की एक सहायक नदी है और मालवा पठार में बहती है। यह बिल्कुल सही कथन है। इसके अलावा इसका उद्गम विंध्य पर्वतमाला में काकड़ी टेकरी नामक पहाड़ी से होता है और इसकी तीसरा स्टेटमेंट खान और गंभीर इसकी मुख्य सहायक नदियां हैं। ठीक है, तो अगर हम इसके कथनों की बात करें कि इसके ओरिजिन की बात करें तो कि ये काकड़ी टेकरी बिल्कुल सही है और ये विंध्या नामक पहाड़ियों से स्टार्ट होता है। और इसके अलावा इसकी मुख्य नदियां जो है खान और गंभीर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब हम बात कर रहे हैं ये शिप्रा की, तो शिप्रा जो है बेसिकली यहाँ से कहीं से जाती है और चंबल के अंदर मिलती है। ये चंबल है आपकी और ये चंबल जाकर के फाइनली यमुना के अंदर मिलती है। ठीक है, यहाँ पे अगर देखें इस बेसिन के बारे में बात करें तो ये देखिए यहाँ से कहीं से ये स्टार्ट होती है नदी, जो इंदौर के पास कहीं काकड़ी टेकरी नाम से स्टार्ट होती है, जगह से स्टार्ट होती है और फिर ये फाइनली आप देखेंगे कि ये खान नदी और ये गंभीर नदी, ये इसकी सहायक नदियां हैं। ठीक है, तो आपके तीनों स्टेटमेंट जो दिए गए हैं वो तीनों के तीनों यहाँ पे सही है। ठीक है, सभी तीन के तीन सही है। फिर हम लोग देखेंगे अगला सवाल, शोम्पेन जनजाति के बारे में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। वे ग्रेट निकोबार द्वीप के घने उष्णकटिबंधीय वनों में रहते हैं। दूसरा, 2021 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार शोम्पेन की अनुमानित जनसंख्या दो सौ उनतीस थी। वे भारत के सबसे कम अध्ययन किए गए विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह, जैसे कि जिसे हम पीवीटीजी कहते हैं, उनमें से एक है। वे अर्ध खानाबदोश शिकारी संग्रह करता है और उनकी आजीविका का मुख्य स्रोत जो है शिकार करना, इकट्ठा करना, मछली पकड़ना आदि है। ये सिंपल सा स्टेटमेंट है जो कि सही है। अब जब हम बात करें शोम्पेन जनजाति की, तो ये खबरों में इसलिए है कि इस जनजाति ने पहली बार 2024 के इलेक्शंस में वोट किया था। ठीक है, इसके लिए ये खबरों में थी। और ये जनजाति जो है ग्रेट निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार के ग्रेट निकोबार द्वीप में पाई जाती है। 2011 के जनगणना के हिसाब से इनकी जनसंख्या दो सौ उनतीस थी। ये दोनों स्टेटमेंट सही है। ये पीवीटीजी है, कम सबसे कम अध्ययन किया गया है इन पे, ये भी सही है। फिर इन ये एक जनरल स्टेटमेंट है कि ये लोग जो है अपनी आजीविका के लिए शिकार करते हैं, इकट्ठा करते हैं, मछली पकड़ते हैं। तो ये सारे के सारे स्टेटमेंट आपके सही है। डी आपका सही उत्तर होगा। आगे बढ़ने से पहले हम लोग इनके बारे में कुछ और चीजें देख लेते हैं। जैसे मैंने बताया कि शोम्पेन जनजाति के लोग जो है यहाँ पे ग्रेट निकोबार, अंडमान एंड निकोबार के दक्षिण में यहाँ पे जो एक समूह है जिसका नाम है ग्रेट निकोबार, यहाँ पे पाई जाते हैं। इसके अलावा अंडमान एंड निकोबार में और भी कई जनजातियां पाई जाती है, जैसे कि आप सेंटिनलीज हैं, ओंग्स हैं, जरावाज हैं, ठीक है। इसके अलावा शोम्पेन्स हैं, निकोबारीज हैं, इनके नाम आप याद रखिएगा क्योंकि अंडमान एंड निकोबार अभी काफी चर्चा में रहा था बिकॉज यहाँ पे जो मिलिट्री ड्रिल्स वगैरह भी होती रहती है। आपको पता होगा कि ये एक ट्राई सर्विस कमांड है, तीनों सेवाओं का यहाँ पे प्रेजेंस मौजूद है और इसके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज चाइना इस एरिया में काफी एक्टिव हो रही है। इसके लिए यहाँ पे हम लोग मिलिट्री कैपेबिलिटीज को अपग्रेड करने की बात कर रहे हैं, इसलिए ये काफी चर्चा में रहा है। ठीक है, तो आई होप ये भी क्लियर है। तो सारे कथन जो है आपके सही है। ठीक है, अब आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न है, चांग चेनमो घाटी निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? लद्दाख, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश या फिर मणिपुर। ठीक है, तो आप ये देख लेंगे और इसको आप अटेम्प्ट कीजिएगा और इसका आंसर जो है आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं, धन्यवाद।
Dear Viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।